प्रेम निःशुल्क होते हुए भी इस सृष्टि का सबसे महंगा सुख है और इसे बांटें और बढ़ाएं। देश विदेश में बैठे सभी दर्शकों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। मैं हूं मोहित Kamal Shrimali और आप सभी का तहे दिल से स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल में और आज का राशिफल यानी कि 7 जुलाई के इस विशेष एपिसोड में। साथ ही आप सभी को बधाई और शुभकामनाएं देना चाहूंगा जिनका आज जन्म दिवस है, मैरिज एनिवर्सरी है या कोई विशेष यादगार दिन है। शुरुआत करते हैं सबसे पहले पंचांग से। तारीख 7 जुलाई 2024 है, दिन रविवार का है और विशेष उपाय में इस एपिसोड के अंत में रवि पुष्य योग क्यों महत्वपूर्ण है, इस दिन क्या किया जाना चाहिए और किन चीजों से दूर रहना चाहिए है, वरना बड़ा नुकसान भी मिल सकता है, तो इसकी जानकारी इस एपिसोड के अंत में आपको देने जा रहा हूं, तो अंत तक जरूर बने रहिएगा। पंचांग की बात करें तो संवत 2081 का आषाढ़ शुक्ल पक्ष चल रहा है। द्वितीय तिथि रहेगी, पुष्य नक्षत्र रहेगा। कर्क राशि में चंद्रमा विराजमान रहेंगे। राहुकाल का समय आज के दिन दोपहर के साढ़े चार बजे से लेकर छह बजे तक है। तो वहीं शुभ चौगड़िया मुहूर्त आज के दिन आपको दो बार प्राप्त होगा। सबसे पहले सुबह आठ बजकर के पचपन मिनट से ग्यारह बज के पचपन मिनट तक और फिर से दोपहर में एक बजकर के पच्चीस मिनट से दो बजकर के पचपन मिनट तक। अब ऐसे में आज के दिन अगर यात्रा आप करने के लिए जा रहे हैं, कोई लंबी दूरी की यात्रा है, तो पूर्व और उत्तर दिशा आपके लिए शुभ साबित होने वाली है, लाभकारी रहेंगी। पर पश्चिम दिशा, साउथ वेस्ट जिसे कि नैऋत्य कहा जाता है और नॉर्थ ईस्ट जिसे कि ईशान दिशा कहा जाता है, इन दिशाओं में अगर आप यात्रा करने वाले हैं तो इस बात का ध्यान रखिएगा, दिशाशूल दोष लग रहा है, जिसके कारण दिशाशूल दोष का परिहार करने के लिए घी खा करके या सूंघ करके ही आप अपनी यात्रा आरंभ कीजिएगा। फिर बात होती है सूर्योदयकालीन कुंडली में शुभ ग्रह योगों की। तो आज के दिन आश्रय योग, कलद्रुम योग, सम योग, उभयचर योग, शंख योग, केंद्र त्रिकोण राजयोग, सरल योग, जैमिनी राजयोग, धन योग और कर्मजीव योग का आपको साथ मिलने वाला है। 7 जुलाई यानी कि आज रवि पुष्य नक्षत्र है, साथ ही साथ आषाढ़ी गुप्त नवरात्रि की द्वितीय तिथि। यहां से लेकर के 15 जुलाई यानी कि भडली नवमी तक निरंतर कवच का निर्माण किया जाने वाला है। आपकी समस्या या कामना पूर्ति के लिए अलग-अलग कवच का निर्माण किया जाता है। स्क्रीन पे आप ये जो नंबर्स देख रहे हैं, इन पे आप संपर्क करके जानकारी प्राप्त कर सकते हैं कि आपकी समस्या के अनुसार आप क्या कवच धारण कर सकते हैं। तो वहीं अगर आप ये चाहते हैं कि आपकी कुंडली अनुसार ये जान करके, देख करके बताया जाए कि कौन सा कवच आपकी समस्या के लिए सही होगा, आपके जीवन में जो समस्याएं हैं या ये कहा जाए कुंडली में जो दोष हैं जो उपस्थित हैं उसके लिए क्या उपाय हो, तो उनके लिए भी इसी नंबर पर संपर्क करके कह सकते हैं, अपनी डिटेल्स देके कि मोहित श्रीमाली द्वारा आपको कवच निर्माण की जानकारी प्राप्त करनी है। तो मैं उन्हें लिख करके दूंगा अपनी टीम मेंबर्स को आपकी कुंडली विश्लेषण करके कि आपको क्या कवच धारण करना चाहिए, क्या उपाय करने चाहिए। हर कवच आपकी डिटेल्स और नाम देने के पश्चात ही बनाया जाएगा। समय रहते कुछ कवच की आपको जानकारी देनी जरूरी है। ज्योतिष में बृहस्पति ग्रह को गृहस्थ सुख, संतान सुख, सौभाग्य, समृद्धि और आध्यात्मिक उन्नति का कारक माना जाता है। अगर आप गृहस्थ सुख, पारिवारिक सुख, सौभाग्य, समृद्धि और संतान से संबंधित समस्याओं से परेशान रहते हैं तो दस अवतार विष्णु कवच आपको अवश्य धारण करना चाहिए। दस अवतार विष्णु कवच धारण करने से सौभाग्य, धन संपत्ति में वृद्धि तो होती ही है, साथ ही साथ दाम्पत्य और संतान सुख की प्राप्ति भी होती है, कुसंस्कारों का नाश होता है और आर्थिक लाभ के मार्ग प्रशस्त करता है। फिर बात होती है पितृ शांति कवच की। पितरों की शक्ति सूक्ष्म शरीर होने के कारण अत्यंत विशाल बन जाती है, शक्ति और सिद्धि के निश्चित स्वरूप बन जाते हैं। उत्तम होने के कारण स्वास्थ्य, आयु, गर्भ आदि कार्यों के नियंत्रक बन जाते हैं। और इसी पितृदोष से जातक आधि, व्याधि, उपाधि तीनों प्रकार के पीड़ाओं से कष्ट उठाता है। उसके प्रत्येक कार्य में अड़चनें आती हैं। कोई भी कार्य सामान्य रूप से निर्विघ्न संपन्न नहीं हो पाता। यदि आप पितृदोष से पीड़ित हैं या आपकी कुंडली में पितृदोष है तो आप यह पितृ शांति कवच धारण कर सकते हैं और राहत प्राप्त कर सकते हैं। फिर बात आती है मेरे उन भाई बहनों की जो शेयर मार्केट से, कमोडिटी मार्केट से पैसा कमाना चाहते हैं, तो उनके लिए धंधा यक्षिणी कवच किसी वरदान से कम नहीं है। यह सिर्फ और सिर्फ कमोडिटी मार्केट, सट्टा बाजार, शेयर मार्केट के लिए जो ट्रेडिंग का काम करते हैं उनके लिए ही नहीं, बल्कि पैसा कहीं फंस गया है या आपका बकाया पैसा सामने वाला देना नहीं चाहता है, ऐसी स्थिति में भी यह कवच लाभप्रद सिद्ध होता है। समृद्धिशाली, लखपति, करोड़पति बनना कोई गुनाह नहीं है, यह जीवन का सौंदर्य है और आज के युग में सही दृष्टि से देखा जाए तो जीवन की पूर्णता है। फिर बात आती है अष्ट लक्ष्मी की। जब लक्ष्मी को संपूर्णता से अपने जीवन में समाहित करने की बात आती है तो वहां स्वतः ही बात आती है अष्ट लक्ष्मी की। अष्ट लक्ष्मी यानी कि धन लक्ष्मी, यश लक्ष्मी, आयु लक्ष्मी, वाहन लक्ष्मी, स्थिर लक्ष्मी, गृह लक्ष्मी, संतान लक्ष्मी और भवन लक्ष्मी। अगर आप भी लक्ष्मी प्राप्ति का प्रयास तो बहुत कर रहे हैं, लेकिन कुछ ना कुछ कमी निरंतर बनी रहती है, तो आप अष्ट लक्ष्मी कवच धारण करके जीवन को संपूर्ण ऐश्वर्यमय बना सकते हैं। हमेशा याद रखिएगा कि बीता हुआ कल नहीं बदला जा सकता, लेकिन आने वाला कल हमेशा आपके हाथों में होता है।
चलिए अब चर्चा करते हैं आज के राशिफल की और सबसे पहले बात करेंगे मेष राशि से। तो आपके लिए राशि भाव से चंद्रमा फोर्थ हाउस में विराजमान है, वध तारा का सात और अष्टक वर्ग में 35 डॉट्स हैं, जो ओवरऑल 33% सपोर्ट अवश्य इस समय में आपको दे सकते हैं। पर ऐसे समय में कुछ बातों का विशेष ध्यान रखने की जरूरत है। सबसे पहले अपने गुस्से पर और खास तौर पे घर परिवार पर। यहां पर सुबह सुबह उठते ही घर परिवार वालों से नाराजगी हो, मतभेद हो, इनके उभर जाने से परेशानियां आपकी प्रोफेशनल लाइफ में भी देखने को मिल सकती हैं। घर के जो मेंबर्स हैं वो जान पूछ करके कोई ना कोई ऐसी बात छेड़ दें जिससे कि आप यहाँ पे गुस्सा दिखाएं या फिर कुछ गलत भाषा का प्रयोग कर अपने आप को परेशान कर बैठें, ये यहाँ पे देखने को मिल सकता है। तो अपने आप पे कंट्रोल रखना इस समय में सबसे पहली प्राथमिकता होनी चाहिए। तो वहीं चाहे व्यापारी वर्ग है या नौकरी पेशा इंसान, इस समय में इस बात का ध्यान अवश्य रखने की जरूरत है। यहां पर कोई भी डिसीजन जल्दबाजी में लेना हो, सामने वाले से इन्फ्लुएंस होकर के लेना हो या फिर किसी को फेवर करने के लिए आप वो डिसीजन ले रहे हैं, तो उस डिसीजन से इस समय में परहेज करना ज्यादा बेहतर रहेगा, क्योंकि 11 तारीख तक, 11 तारीख की शाम तक ये सिचुएशन आपके लिए कष्टकारक बन सकती है, जहां पर जो पैसा डाला जा रहा है वो रिकवर तक ना हो। नौकरी पेशा लोगों को भी यहाँ पे यही बात की ध्यान रखने की जरूरत ज्यादा रहेगी कि पैसा देने के पश्चात उसको वापस कलेक्ट करना जो है, छोटी सी अवधि के लिए दिया था कि सुबह दे दो शाम को वापस दे दूंगा, तो वो शाम नहीं, अब वो आराम से हफ्ते भर बाद में ही आपको मिलने वाले हैं। यंगस्टर्स ऐसे समय में कहीं वाटर पार्क जाने की कोशिश कर रहे हैं, लॉन्ग ड्राइव पे जाने की कोशिश कर रहे हैं, अपने रिलेशनशिप में हैं तो पार्टनर को लेकर के लॉन्ग ड्राइव पे आप एंजॉय करने के लिए बाहर निकलना चाहते हैं बारिश में, सीधे तौर पे इससे मना ही करता हूं, ये रिस्की डिसीजन आपके लिए सिद्ध हो सकता है। जो एंजॉय करने की बात थी, एंजॉय नहीं बल्कि टॉर्चर होके वापस आना पड़ सकता है, तो इससे आपको ध्यान ज्यादा रखना होगा। शुभ रंग रहेगा आपके लिए ग्रे कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर 4। फिर बात करते हैं वृषभ राशि की, तो आपके लिए थर्ड हाउस में चंद्रमा विराजमान है, शेम तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 40 डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन देखी जाए तो 100% पॉजिटिविटी की है। मैं यहां पे कहूंगा 100 से कुछ ज्यादा ही है। और इस सिचुएशन को जितना अच्छे से हो सकता है एंजॉय करने की जरूरत है, क्योंकि 9 तारीख का जो सवेरा होगा वहां पर आपके लिए फोर्थ हाउस में चंद्रमा विराजमान होंगे और 9 तारीख हुई मंगलवार, और वहां से लेकर के कुछ कुछ परेशानियों से गुजरना पड़ेगा, फाइनेंशियल क्रंच को देखना पड़ेगा। तो यहां पे इन चीजों को सही से आपको प्लानिंग करते हुए तो आगे बढ़ना है। खास तौर पे आज के दिन अगर एजेंट के साथ में कोई प्रॉपर्टी देखने के लिए जा रहे हैं, कोई ऐसे फ्रेंड से मुलाकात हो रही है जो कोई कंपनी में है या फिर आपको कोई इंफॉर्मेशन देना चाहता है या तो कोई शेयर मार्केट के अंदर इन्वेस्टमेंट्स की स्कीम्स जो हैं वो आपको बताना चाहते हैं, तो ऐसे लोगों से मेल मुलाकात काफी ज्यादा फायदेमंद सिद्ध होंगी।
ऐसे समय में जो गृहिणी है, आपके लिए खास तौर पे कहूँगा कि घर परिवार में सुख, सम्मान और प्रतिष्ठा में वृद्धि इस समय में देखने को मिल सकती है। हेल्थ वाइज कोई परेशानी नहीं बनी हुई है। संतान से भी इस समय में अगर कोई बात करते हैं या फिर उनके लिए कोई डिसीजन लेते हैं तो वो स्पॉट ऑन रहने वाला है। जो आप कहेंगे वही पत्थर की लकीर सिद्ध हो सकती है और वो बहुत ज्यादा प्रॉफिटेबल उनके लिए हो, वो इस समय में सिद्ध होने वाला है। यहां पर ऐसे समय एक और चीज आपको कह देता हूं, अगर आप व्यापारी हैं और खास तौर पे व्यापार में इस समय में चाहे कम्युनिकेशन डिवाइसेस हो, नेटवर्किंग डिवाइसेस हो या फिर कोडिंग और कोई भी ऐप से रिलेटेड आप काम करते हैं, तो ऐसे समय में कोई ना कोई शानदार अपॉर्चुनिटी आपके सामने आने वाली है। इस अपॉर्चुनिटी से पीछे मत हटिएगा। तो वहीं महिलाएं खास तौर पे, यहां पे ये कह रहा हूं, महिला जो है जो कॉस्मेटिक इंडस्ट्री से रिलेटेड काम करती हूं, खुद के ब्यूटी प्रोडक्ट्स बनाती हूं, मेकअप का काम करती हूं, ब्यूटिफिकेशन का काम करती हूं, तो आपके लिए भी ये सिचुएशन बहुत बहुत ज्यादा फायदेमंद आज के दिन बनने वाली है। यहां पे काफी ज्यादा अच्छा असाइनमेंट आपको मिल सकता है। शुभ रंग रहेगा आपके लिए क्रीम कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर 8। फिर बात करते हैं मिथुन राशि की। सेकेंड हाउस में चंद्रमा है, संपत तारा का साथ फिर भी है और अष्टक वर्ग में 20 डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन यहां पे 40 से 45% तक सपोर्ट की बन रही है। अब ऐसे समय में चीजें मन मुताबिक होने के बावजूद भी अपना मन नहीं लगना, यह परेशानी सबसे ज्यादा आएगी। खासतौर पे जो घर के बड़े बुजुर्ग हैं वो इस समय में उदास ज्यादा रहेंगे। अभी उदासी का कारण कुछ नहीं है, सिर्फ और सिर्फ कि मन ही मन सोच विचार कर रहे थे, मनन कर रहे थे, उसके कारण उदास होना शुरू कर दिए। आगे को सोच विचार करके यहां पे आज जो है उसको खराब करने वाली बात हो सकती है। तो इसके लिए कहूंगा कि अगर सुबह उठते ही सबसे पहला कार्य अगर किया जाए तो अगर माता जी की भक्ति में अगर आप विलीन हो पाए तो बहुत ही ज्यादा बेहतर। अगर ऐसा नहीं हो सकता तो कम से कम ओम नमः शिवाय का जाप कर लीजिएगा सुबह सुबह, काफी ज्यादा बेहतर रहेगा। और अगर ये भी नहीं होता कि भक्ति में पूजा भाव में मुझे कोई भी विश्वास नहीं हो, तो सीधे तौर पे चांदी का अगर आपके घर में ग्लास है तो उसमें पानी भर के रख दीजिएगा रात को, सुबह उठ के सबसे पहले जो पानी पीना है वो उससे पी लीजिएगा। तो इतना सा उपाय तो आप कर ही पाएंगे। अब यहां पर जो व्यापारी वर्ग है शानदार तरीके से कमाई करने वाले हैं। मैं ये कहूंगा जो अपने कंपटीशन से परेशान थे तो उनके लिए भी कोई ना कोई इस समय में आप तरकीब निकाल लेंगे जिससे कि आपको आसानी से आगे बढ़ने का मौका मिल जाए। पर अपने ही लोगों से विरोध भी झेलना पड़ सकता है। यह कहा जाए कि जो आपके फ्रेंड सर्कल में, आपके एनिमीज के साथ में, आपके कॉम्पिटिटर्स के साथ में जो दोस्त जुड़े हैं वो इस समय में आपको आगे बढ़ने से रोकने की कोशिश कर सकते हैं। यह कहा जाए कि छोटे-छोटे हिंट ड्रॉप करने की कोशिश करेंगे कि ऐसा मत करो, तो वहां पर थोड़ा आपको विचारने की जरूरत पड़ेगी कि किन लोगों के साथ में आपको रिश्ता बनाए रखना है, तो किन से दूरी इस समय में बनानी जरूरी होगी। यंगस्टर्स जो हैं स्पोर्ट्स फील्ड से जो जुड़े हैं, आपको खास तौर पे ऐसे यहां पे कह दूं कि यहां पर परफॉर्मेंस तो अच्छी होने वाली है, पर अपनी परफॉर्मेंस सोनली अगर देखोगे तो बेहतर रहेगा। अगर कंपैरिजन में पढ़ोगे तो वहां पर आपको यह मालूम हो सकता है कि शायद आपकी परफॉर्मेंस दूसरों के कंपैरिजन में इतनी शानदार ना हो, पर खुद से जब कंपैरिजन हो तो पहले के वर्जन से आज का वर्जन काफी ज्यादा बेहतर परफॉर्मेंस का सिद्ध होने वाला है। शुभ रंग रहेगा आपके लिए ग्रीन कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर थ्री। फिर बात करते हैं कर्क राशि की, और आपके लिए राशि भाव में ही चंद्रमा विराजमान है। साधक तारा का भी साथ है, अष्टक वर्ग में 24 डॉट्स भी हैं। 100% पॉजिटिविटी के साथ में आज का दिन लक का है। लक फ्रंट सीट पे है, यह कहा जाए कि ड्राइविंग सीट पे लक है जो कि गाड़ी चलाने वाला है और भाग्यवशात ही काम पूरे होने वाले हैं। मेहनत कर करके तो आपने देख ली है, पर अब उस मेहनत का जो परिणाम है वो आपको मिलने वाला है। बाय लक किसी ऐसे इंसान से मिल लेना जो आपका काम करवा दे, जो इन्फ्लुएंस भी रखता हो, जो आपके लिए मित्रवत व्यवहार भी रखे, वो इस समय में देखने को मिल सकता है। तो ऐसे ही समय में लाइफ को एंजॉय करना, ये इस समय में अवश्य ही आप देखने वाले हैं। कोई इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी मिल जाती है, अच्छे लोगों का साथ समर्थन मिल जाता है, पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस इस समय में मिल जाता है, तो ये आपकी राह जो है उसको आसान बनाने वाला जरूर सिद्ध होगा। ऐसे ही समय में यंगस्टर्स जो हैं कहीं ना कहीं अट्रैक्शन में आकर के दोस्ती बढ़ाने वाले हैं। ये कहा जाए किसी के साथ में इन्फैचुएशन था, किन्हीं को देख करके पहली नजर में प्रेम हो गया था, तो अब उस पर आगे बढ़ने की बात जो है वो यहां पे आपके अंदर देखने को मिल सकती है। अंदर से हिम्मत भी आ रही है कि जाकर के बात तो करके देखें, पर इस समय में इस बात का विषय ध्यान दीजिएगा, कीजिएगा जरूरी है, पर अपनी जो मान मर्यादा है उसका पालन अवश्य कीजिएगा। इस बात का ध्यान जरूर रखिएगा, चाहे मेरे आप भाई हैं या बहन हैं, इन बातों में ध्यान रखते हुए आगे बढ़ना है। फिर आज का दिन अगर सोने की खरीदारी या चांदी की खरीदारी करने वाले हैं तो तो शानदार आज का दिन बनने वाला है, क्योंकि रवि पुष्य योग भी है। तो ऐसे में सोने चांदी की खरीदारी तो वैसे भी अच्छी थी, एकाक्षी नारियल आप खरीद सकते हैं। तो इन चीजों की खरीदारी करने से घर में सुख संपन्नता जो है वो आपके वृद्धि के योग अवश्य बन सकते हैं। ऐसे समय में दाम्पत्य जीवन में सुख का अनुभव होगा तो घर परिवार का साथ समर्थन हर बात में आपको देखने को मिल सकता है। शुभ रंग रहेगा आपके लिए पीच कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर सिक्स। फिर बात करते हैं सिंह राशि की, तो आपके लिए ट्वेल्थ हाउस में चंद्रमा विराजमान है, प्रत्यारी तारा का साथ और अष्टक वर्ग में ट्वेंटी डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन देखी जाए तो यहां पे बेयर मिनिमम ट्वेंटी परसेंट सपोर्ट है, और इस समय में जितना ज्यादा हो सके उतना ज्यादा ध्यान रखने की जरूरत है। कहोगे कुछ, सामने वाला समझेगा कुछ, वापस रेसिप्रोकेशन में परेशानी होगी। आलस थकान तो सबसे पहले दुश्मन बनी हुई है ही है, उसी के साथ में जुबान जो है वो भी आज के दिन दुश्मन उत्पन्न करने वाली है। ऐसे समय में गाड़ी चलाते वक्त तो बहुत ज्यादा ध्यान रखना है। मैं ये कहूंगा घर से बाहर निकलते हो तो बहुत ज्यादा सोच समझ के निकलना है। जेब कटना हो, दुर्घटनाग्रस्त होना हो, किसी और की गलती का टोकरा आपके सिर थमा दिया जाए, इन चीजों से परेशानी इस समय में संभव जरूर हो सकती है और गलत होने की संभावना जो है वो कुछ ज्यादा है।
ऐसे ही समय में चाहे पिताजी के साथ में कहा जाए तो उनके साथ में इस समय में किसी बहसबाजी के अंदर उलझ करके खुद का नुकसान कर बैठ सकते हो। यहां पर जो व्यापारी वर्ग है, खास तौर पे इस बात का ध्यान दीजिएगा, अपनी जुबान के द्वारा, अपने रवैये के द्वारा आप पैसों का नुकसान कर बैठ सकते हो। यह कहा जाए कि सामने से कोई फोर्सफुली आपके ऊपर दबाव बना करके आपसे पैसे लेके चला जाए, वो सिचुएशन आज के दिन बन सकती है और आप कुछ नहीं कर पाएंगे। तो वहां पर जितना ज्यादा हो चालाकी चतुराई का इस्तेमाल अवश्य करना होगा, या ये कहा जाए सही सोर्सेज जो हैं वो अपनी जगह पर रखने की जरूरत यहां पे पड़ने वाली है। घर के बड़े बुजुर्ग और महिलाएं जो हैं, आपको भी इस समय में कह दूं कि आगजनी का शिकार होना पड़ सकता है। किचन में काम कर रहे थे, जल गए, गरम तेल था, छिटक करके आपके ऊपर लग गया, परेशानी तो होगी, दर्द भी होगा और उससे जूझना इस समय में पड़ सकता है। तो बहुत ज्यादा प्रिकॉशन रखते हुए आज के दिन काम कीजिएगा। तो घर के बड़े बुजुर्ग भी जो हैं इस समय में कोई गर्म चीज का लग जाना हो, गर्म चीज से परेशानी होना हो, या ये कहा जाए गाड़ी का जो साइलेंसर था, बाइक का साइलेंसर, वही पैरों पे चिपक जाए तो उससे भी परेशानी इस समय में हो सकती है। तो बहुत बहुत ज्यादा ध्यान इस समय में रखते हुए आगे आपको बढ़ना होगा। शुभ रंग रहेगा आपके लिए ब्लू कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर सिक्स। फिर बात करते हैं कन्या राशि की, और आपके लिए चंद्रमा आ चुके हैं इस समय में इलेवेंथ हाउस में। संपत तारा का साथ है, अष्टक वर्ग में थर्टी वन डॉट्स है, हंड्रेड परसेंट पॉजिटिविटी है। यहां पे कहूंगा दोनों हाथ घी में, सिर कढ़ाई में है। जहां पैसे इन्वेस्ट करने का मौका मिले अगर कर लेते हो तो फायदा कमा लोगे। ऐसे समय में रुका हुआ पैसा जो था किसी को दे दिया है, नहीं मिल रहा था, तो यहां पे अगर मैं कहूं फोर्सफुली जाकर के लेने की बात हो, धमका करके लेने की बात हो, खुद का पैसा है, घबराना किस बात का, तो आगे जाकर के अगर मांगते हैं तो आपको आपका पैसा इस समय में चाहे सामने वाला ना चाहता हो, ना चाहते हुए भी आपको पे अवश्य करेगा अपनी इज्जत को बचाने के लिए। ऐसे ही समय में घर में विवाह संबंध भी तय हो सकता है। घर में परिवार वाले जो आते हैं मेहमान के आनों से, यहाँ पे घर की जो खुशहाली है, रंगत जो है वो अपने आप और ज्यादा बढ़ सकती है। तो स्वास्थ्य में भी सुधार देखने को मिल रहा है, शानदार कमाई भी हो रही है। तो खरीदारी के तौर पे इस समय में सोना चांदी हो, एकाक्षी नारियल हो, या फिर अपने घर की बहू है, बेटी है, उनके लिए कपड़ों की खरीदारी भी आप कर सकते हैं। खास तौर पे अगर पंद्रह तारीख को आपके घर में शादी है तो उसके लिए इस समय में ज्वेलरी की परचेज करना बहुत ही ज्यादा शुभ साबित हो सकता है। कोई लंबी दूरी की यात्रा अगर आप प्लान कर रहे हैं अपने बिजनेस के लिए तो वो भी ये समय आपके लिए बहुत ज्यादा सुखद रहेगा। पर इस बात का ध्यान रखिएगा, मंगलवार का दिन जो है, नौ तारीख जो है, वहां पे आपके लिए ट्वेल्थ हाउस में चंद्रमा आ जाएंगे, जहां पर जाकर के परेशानियां कुछ उठ सकती हैं। तो उसके लिए प्लानिंग करते हुए आगे बढ़ना तो जरूरी रहेगा। शुभ रंग रहेगा आपके लिए ग्रे कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर वन। फिर बात करते हैं तुला राशि की, तो आपके लिए चंद्रमा आ चुके हैं इस समय में टेंथ हाउस में, शेम तारा का साथ भी अष्टक वर्ग में ट्वेंटी सिक्स डॉट्स हैं, जो ओवरऑल सिचुएशन को हंड्रेड परसेंट पॉजिटिव रख रहे हैं। और ऐसे समय में खास तौर पे बदलाव जो है, वो चेंजिंग जिसे हम एनवायरनमेंट कहते हैं, उसका सामना करना पड़ सकता है। चाहे रूल्स और रेगुलेशंस में चेंजेस हों, या फिर जो अथॉरिटी आपके ऊपर थी उसमें कोई चेंज हो, वो यहां पे देखने को मिल सकता है। पर फिर भी उससे पॉजिटिविटी मिलेगी, ग्रोथ के चांस मिलेंगे, आपको आगे बढ़ने के लिए इस समय में मोटिवेट किया जा सकता है। यहां पे ये कहूंगा, चाहे दाम्पत्य जीवन हो तो वहां पे संतुष्टि का अनुभव देखने को मिलेगा, परिवार का समर्थन देखने को मिलेगा, शानदार खरीदारी इस समय में करने का मौका मिलेगा। तो यहीं पे अगर सोशल इन्फ्लुएंस की बात कही जाए, अपनी सोसाइटी में अपने इन्फ्लुएंस की बात कही जाए, अपने नाम और शोहरत की बात कही जाए, तो उसमें भी वृद्धि देखने को अवश्य मिलने वाली है। खासतौर पे व्यापारी वर्ग जो है, अगर आप अपने स्टाफ के लिए इस समय में कोई भी खरीदारी करते हैं, मान लीजिए कि स्टाफ के लिए नई यूनिफॉर्म खरीदनी हो, सबके लिए टाई खरीदनी हो, या फिर महिलाएं हैं तो उनके लिए सलवार सूट हो गया, या फिर यूनिफॉर्म के तौर पे आपने कुछ चीज़ खरीद लिया, सबके लिए चॉकलेट या मिठाइयाँ खरीद करके लेके आ जाते हैं। इतना छोटा सा एक उपाय करके देख लीजिएगा, आज के दिन आप अपनी कमाई के अंदर जो वृद्धि है वो आप देख लीजिएगा, ये छोटे से उपाय से। इसी के साथ में शुभ रंग रहेगा आपके लिए ब्राउन कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर नाइन। फिर बात करते हैं वृश्चिक राशि की, तो आपके लिए चंद्रमा आ चुके हैं नाइन्थ हाउस में, वध तारा का साथ है और अष्टक वर्ग में 27 डॉट्स हैं जो ओवरऑल 33% सपोर्ट दे रहे हैं और इस समय में फूंक फूंक के कदम रखना ज्यादा बेहतर रहेगा। खासतौर पे व्यापारी वर्ग इस बात का ध्यान दीजिएगा, अपनी सोच से परे खर्च करना पड़ सकता है रिपेयरिंग में, मेंटेनेंस में। बेकार के लोग और बेकार के काम जो हैं वो इस समय में समय की बर्बादी सिद्ध हो सकते हैं और ना चाहते हुए भी ऐसे लोगों की मदद आपको करनी ही पड़ेगी। और ये सिचुएशन जो है ये आज ही नहीं बल्कि सोमवार तक लगातार बनी रहेगी। मंगलवार को जाकर के कुछ हद पे आपको यहां से रिलीफ मिल सकता है। खासतौर पे जिनसे फेवर लिया था, जिनसे मदद ली थी, उन्हीं लोगों को वापस मदद भी तो करनी है और उस मदद के चक्कर में अपने खुद के कमाई के सीजन से आप वंचित होते चले जाएंगे। यहां पे ईगो का सवाल हर बात में आ सकता है, उससे भी थोड़ा संभल करके रहना होगा, वरना कई जगहों पर अचानक से रूखा व्यवहार दिखा देना, कुछ कह देना, ये परेशानी का कारण बन सकता है। ऐसे समय में अगर पुत्र संतान है तो पुत्र संतान से बैठ करके विचार विमर्श करना चाहते हो, कोई बात करना चाहते हो तो छोड़ दीजिएगा, क्योंकि ये बात नहीं, ये बहस होने वाली है और इस बहस से सिर्फ और सिर्फ आप स्वयं परेशान होने वाले हैं। तो इसके लिए कोई भी अगर ऐसी बात करना चाहते हैं तो उसको टाल दीजिए, आज के दिन करने से कोई मतलब नहीं है। घर का वातावरण भी खराब होगा तो खुद का मन भी खराब हो सकता है। गृहिणी जो है खास तौर पे ऐसे समय में अगर आप किसी तरीके से अपने पति के लिए, अपने परिवार के लिए कोई उपाय करना चाहती हैं तो एक बार इस एपिसोड के अंत में चले जाइएगा, आपको एक मंत्र मैंने बताया है, उसका उच्चारण आज के दिन से शुरू कर दीजिएगा। अपने आप देखते ही देखते अपने घर परिवार की स्थिति में आप बदलाव देख पाएंगे। शुभ रंग रहेगा आपके लिए ग्रीन कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर वन। फिर बात करते हैं धनु राशि की, तो आपके लिए एट्थ हाउस में चंद्रमा है, पर राहत की सांस लेने वाली बात है क्योंकि अष्टक वर्ग में भी 39 डॉट्स, तो अधिमित्र तारा का साथ भी यहां पे आपको मिल जाता है। अब ऐसे समय में 80% तो सपोर्ट है, फिर परेशानी कहां से है? इस समय में बस ये बात रहेगी कि अपने दाम्पत्य जीवन के अंदर जो सेटिस्फैक्शन की आप इच्छा रखते हैं या फिर जो बॉन्डिंग की आप इच्छा रखते हैं वो इस समय में फुलफिल ना की जाए। या तो फिर दोस्तों के साथ में विचार विमर्श करने बैठना चाहते थे, घूमने जाना चाहते थे, पूरा प्लान सब कुछ शेड्यूल था और उसके बाद में लास्ट मोमेंट पे कोई कारण आप उस ट्रैवल पे या उस प्लान में शामिल नहीं हो पा रहे, इस कारण से कुछ परेशानी देखने को मिल सकती है। मानसिक तौर पे जो डिससेटिस्फैक्शन की भावना है वो उत्पन्न हो सकती है। इसके अलावा यहां पे आज के दिन धनु राशि को परेशानी नहीं है। मैं ये कहूंगा कि बाहरी लोग जो हैं, अगर फोन पे काम करने वाले हो आप, हर चीज फोन पे है, जाकर के किसी से मिलना नहीं, फोन पे वीडियो कॉल पे बात हो जाती है, मेल पे बात हो जाती है, व्हाट्सएप पे हो जाती है, तो ये वाले जो मोड ऑफ कम्युनिकेशंस अगर आप यूज करते हैं तो आपको इस समय में आगे बढ़ने से तो रोक नहीं सकते, फायदा कमाने से रोक नहीं सकते, बड़ी-बड़ी बातें करने से कोई नहीं रोक सकते। और इस समय में बात ध्यान रखिएगा, जो दिखता है वही बिकता है, ये वाला कॉन्सेप्ट अगर इस्तेमाल कर लेते हो तो आप फायदे में रहोगे। स्वास्थ्य को लेकर के कुछ नरम मिजाज इस समय में फिर भी देखने को मिल सकता है, तो वहीं पे ऐसे समय में पिताजी के साथ में छोटी-छोटी बातों पर यह कहा जाए आई टू आई नहीं देख पाते हैं, हमारे कॉन्सेप्ट्स अलग हैं, हमारी सोच अलग है, इन बातों को लेकर के थोड़ा अपनी प्लानिंग में ठहराव देखने को मिल सकता है, रुकावट देखने को मिल सकती है, पर कहीं ना कहीं उस बात को फिर से आप दोनों ही यूनानिमसली डिसीजन लेने में आगे बढ़ पाएंगे। परेशानी की बात एट्थ हाउस के चंद्रमा में नहीं है, सबसे अच्छी बात है धनु राशि के लिए। शुभ रंग रहेगा आपके लिए पर्पल कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर वन। फिर बात करते हैं मकर राशि की, और मकर राशि के लिए इस समय में सेवेंथ हाउस में चंद्रमा विराजमान है, अष्टक वर्ग में ट्वेंटी डॉट्स हैं, पर जन्म तारा का साथ है जो सिक्सटी सेवन परसेंट यहां पे पॉजिटिविटी तो देने वाला है। चाहे वाहन के सुख की बात कही जाए, शानदार खरीदारी के समय में बात कही जाए, कपड़े जवाहरात की खरीदारी की बात कही जाए, क्योंकि रवि पुष्य योग का भी साथ मिल रहा है, तो इस कारण से यहां पे अगर खरीदारी आप करने वाले हैं, चाहे सोने चांदी को सोने का सिक्का ही खरीद लीजिए, तो फायदा तो उसे जरूर मिलेगा। यहीं पे जीवन साथी के नाम से अगर आप कोई भी इन्वेस्टमेंट कर देते हैं, उनके नाम से कोई खरीदारी कर देते हैं, तो अपने आप में ही वो शुभ पहले बन जाएगा। ऐसे समय में अगर गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं या कोई बड़ी पद अधिकारी के असिस्टेंट हैं, तो इस समय में कहीं ना कहीं से मौका आपको फायदे का मिलने वाला है। ये कहा जाए कि मॉनेटरी गेन जो है वो आपको कमाने का मौका मिल सकता है किसी का काम करवा के, तो ये सिचुएशन अवश्य ही आपको देखने को मिलेगी। तो यहीं पे सुख सुविधाओं की प्राप्ति भी होने वाली है, शानदार लोगों का साथ समर्थन मिलेगा और मन ही मन कॉन्फिडेंस जो है वो बढ़ना शुरू करने वाला है। पर इस बात का ध्यान रखिएगा, ये सिचुएशन जो है ये नौ तारीख की सुबह तक है। आज और कल दो दिन आपको मिल रहे हैं सिचुएशन को एंजॉय करने के लिए। यहां पे अपने कामों को सही से लाइन में लगाने की। पर अगर इस समय में अगर बच करके नहीं चल पाए तो मान करके चलिएगा, कुछ बड़े आप इस समय में निर्णय ले लेते हैं या कोई बड़ा कमिटमेंट कर बैठते हैं तो आगे ही 9 तारीख को ट्वेल्थ सॉरी एट्थ हाउस में चंद्रमा आ जाएंगे, जहां पर परेशानी जो है वो पहाड़ बन करके सामने आ सकती है। वहां पर आपको संभल करके अवश्य होना होगा। अब यहां पे अगर कोई रंग का इस्तेमाल करना हो, खास तौर पे अगर आप महिला हैं तो लाल रंग का इस्तेमाल आज के दिन करके देखिएगा, आपके लिए बहुत बहुत ज्यादा शुभ होगा। तो वहीं पे पुरुष हैं तो आज के दिन जिसे हम ब्लड रेड कहते हैं, गुलाबी लाल कहते हैं, इस रंग का आप इस्तेमाल कर सकते हैं, आपके लिए भी काफी ज्यादा शुभ रहेगा। शुभ अंक रहेगा नंबर 2। फिर बात करते हैं कुंभ राशि की। सिक्स हाउस में चंद्रमा है, जन्म तारा का 7 और अष्टक वर्ग में 26 डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन 70 से 72% के लगभग आपको यहाँ पे पॉजिटिविटी की मिल रही है और चिंता की बात यहाँ पे फिर भी नहीं है। अच्छी कमाई देखने को मिलेगी व्यापारी वर्ग को। तो यंगस्टर्स जो हैं इस समय में अगर कहीं मेल किए थे जॉब अपॉर्चुनिटी के लिए या तो फिर जा करके कहीं इंटरव्यू आज के दिन देने जा रहे थे तो आपको सफलता अवश्य मिलने वाली है। अपने ही घर परिवार के अंदर इस समय में समर्थन ज्यादा देखने को मिलेगा, लोगों का साथ मिलेगा। ये भी कह सकते हैं कि माता पिता हो गए, चाचा चाची हो गए, तो इनके द्वारा कोई ना कोई नौकरी की यहाँ पे सिफारिश लग सकती है, उनके सोर्सेज से आपको फायदा मिल सकता है। लक का फेवर यहाँ पे बहुत ज्यादा स्ट्रांग प्ले करने वाला है। तो भारत के बाहर जो सट्टा खेलने जाते हैं, कसिनोज में जाते हैं, आपके लिए भी सिचुएशन प्रॉफिटेबल रहेगी। यहीं पे जो बकाया पैसा आपके पास में किसी का है जो आपको चुकाना है, तो अब इस समय में वो सिचुएशन बन रही है कि कहने से पहले आप आकर के उसका पैसा चुका दें, ताकि आपके लिए वापस आगे जाकर के जो वापस उधार लेने की सिचुएशन है वहां पे कोई आनाकानी ना हो। ऐसे समय में अपने कंपटीशन को चारों खाने चित करने की जो अपॉर्चुनिटी है वो आपके पास में आ रही है। बस इस बात का ध्यान देना है कि ऐसे समय में कहीं ना कहीं किसी महिला के चंगुल में फंसना है, ये चंगुल नहीं कहेंगे, ये कहेंगे कि आकर्षित होकर के कहीं उनके पीछे गलत कार्य कर बैठना, ये आज के दिन आपके लिए एक परेशानी का कारण बन सकता है। इससे आपको थोड़ा संभल करके रहना जरूरी है। शुभ रंग रहेगा आपके लिए मरून कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर 7। फिर बात करते हैं मीन राशि की, और आपके लिए चंद्रमा आ चुके हैं इस समय में फिफ्थ हाउस में। अधिमित्र तारा का साथ भी है, अष्टक वर्ग में 29 डॉट्स भी हैं। ओवरऑल सिचुएशन 70% के लगभग आपको सपोर्टिव मिल जाएगी, पर ऐसे समय में इस बात का ध्यान रखना है कि खुद के साथ में कुछ गलत नहीं है, पर दुनिया में क्या हो रहा है वो बहुत प्रभावित कर रहा है। खास तौर पे किसी नियर एंड डियर कहा जाए, कोई फ्रेंड कहा जाए, या फ्रेंड के कोई फ्रेंड का अगर इस समय में निधन हो जाए तो उनके जो शोक समाचार है उसको लेकर के इस समय में खुद मन ही मन बहुत ज्यादा परेशान होते नजर आ सकते हो। ये कहा जाए कि हुआ किसी और के साथ में पर धक्का अपने को लग गया कि नहीं, अपने पास में रिसोर्सेज होने चाहिए, एडजस्टमेंट ये होना चाहिए, मेरा जीवन कब तक है, ये जो विचार है ये इस समय में आज के दिन आप पर हावी होने वाले हैं।
अब कहा जाए हुआ तो गलत आपके साथ में कुछ भी नहीं, पर किसी और के साथ में जो गलत है वो मन में घर कर बैठा और आपको आगे बढ़ने से, अपने काम करने से, अपने लोगों का ध्यान रखने से रोक रहा है, वंचित कर रहा है, जो यहाँ पे थोड़ी परेशानी का कारण बन सकता है। यहाँ पे इस बात का ध्यान रखें, थोड़ा प्रैक्टिकल होते हुए चलना जरूरी रहेगा। ज्यादा दूसरों पे विश्वास करना या दूसरों के लिए ज्यादा महसूस करना, ये इस समय में और कुछ नहीं बल्कि जो आपके लिए अपॉर्चुनिटी बन रही थी उससे दरवाजा बंद कर सकता है, जहां पे आपको ध्यान रखना है। यहीं पे यंगस्टर्स जो हैं, आप भी इस बात का ध्यान रखें कि किसी दोस्त से कुछ सुनकर के आ गए कि अरे मैंने सौ रुपए डाले, सौ से हजार बने, हजार से लाख बन गए, तुम भी डालना शुरू कर दो, तुम डायरेक्टली लाख रुपए डालो, तुम्हारे पास में तो है, तुम्हारी तो फैमिली भी बहुत स्ट्रांग है। तो इन बातों से बहुत संभल करके रहिएगा। इस समय में खास तौर पे दोस्ती यारी के अंदर नुकसान उठाना पड़ सकता है। यह कहा जाए कि कोई बॉटल में उतारने की कोशिश कर सकता है, मीठी मीठी चिकनी चुपड़ी बातें की और आपको फंसा लिया। आप घर परिवार वालों के पास में गए कि नहीं नहीं ये अपॉर्चुनिटी है और मुझे करना जरूरी है, ये बातों से घर परिवार वाले तो समझ जाएंगे कि किसी ने तो आपको बुद्धू बनाया है, आपको कहेंगे भी पर आप उनकी बात नहीं मानना चाहते, तो इससे आपको बहुत सावधान रहना है। ऐसे ही समय में व्यापारी वर्ग जो है, आप भी इस बात ध्यान रखिएगा, अपनी जुबान के कारण इस समय में छोटी मोटी परेशानियां देखने को मिल सकती है। खासतौर पे कमिटमेंट कुछ दे बैठे या फिर गलत किसी प्रोडक्ट की प्राइस कह दी तो उसके बाद में क्लाइंट उसी प्राइस पर अटक जाए, तो ये इस समय में परेशानी सामने आ सकती है। वहां पे थोड़ा अपने आप को काम और कंपोज रखते हुए आगे बढ़ना होगा। शुभ रंग रहेगा आपके लिए नेवी ब्लू कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर वन। ये तो हुई बात आज के राशिफल की। अब हम बात करते हैं विशेष उपाय की, यानी कि रवि पुष्य नक्षत्र का महत्व हमारे जीवन में क्या है, क्या ऐसी बातें हैं जो आज के दिन अगर की जाए तो अत्यंत शुभ हैं। तो कौन सी ऐसी बातें हैं, कौन सी ऐसी खरीदारी है या क्या ऐसे कर्म हैं जिनको अगर आज के दिन किया जाए तो भारी नुकसान उठाना पड़ सकता है। ये सभी जानकारी मैं आपको देने जा रहा हूं। रवि पुष्य योग को अत्यंत शुभ माना जाता है। इस दिन किए गए कार्यों का फल कई गुना अधिक मिलता है। इस योग में किए गए दान, स्नान, पूजा पाठ, जप तप का विशेष महत्व होता है और रवि पुष्य योग निश्चित रूप से आपके जीवन में सुख, समृद्धि और सफलता लाएगा, यह मेरा विश्वास है। पुष्य नक्षत्र यदि रविवार को होता है तो उसे रवि पुष्य नक्षत्र कहा जाता है, जो काफी शुभ या यह कहा जाए अत्यंत शुभ होता है। ऐसा माना जाता है कि यह ज्योतिषीय घटना सकारात्मक ऊर्जा और आशीर्वाद लाती है। और इसी विशेष मुहूर्त में हम आपके लिए विशेष कवच आपकी समस्या समाधान के लिए बनाने जा रहे हैं। आपकी कामना पूर्ति के लिए, आपकी समस्याओं के समाधान के रूप में कवच एक अहम भूमिका निभाता है। आप अपनी समस्या के अनुसार कौन सा कवच धारण करें, ये फायदेमंद कौन सा सिद्ध होगा, वो आप इन फोन नंबर्स पे संपर्क करके जानकारी प्राप्त कर सकते हैं।
रवि पुष्य नक्षत्र नए बिजनेस शुरू करने के लिए, महत्वपूर्ण निर्णय लेने के लिए, आध्यात्मिक विकास की खोज के लिए एक जरूरी समय माना जाता है। हिंदू पंचांग के अनुसार 2024 में रवि पुष्य का योग, या ये कहा जाए रवि पुष्य नक्षत्र योग जो है वो 3 बार बनने जा रहा है। पहला 9 जून को बना था, दूसरा 7 जुलाई और तीसरा 4 अगस्त को बनेगा। अब इस मुहूर्त में गोल्ड, सिल्वर, भूमि, स्वर्ण आभूषण सहित सभी प्रकार की खरीदारी बहुत ज्यादा शुभ और लाभकारी सिद्ध होती है। 7 जुलाई 2024 को, यानी कि आषाढ़ी गुप्त नवरात्रि की द्वितीय तिथि, सुबह पांच बजकर के उनतीस मिनट से 8 जुलाई 2024 की सुबह पांच बजकर के तीस मिनट तक आपको मिलने वाली है। और ये जो शुभ समय है, इसमें कोई भी खरीदारी अगर आप करते हैं तो आपके लिए बहुत बहुत ज्यादा शुभ साबित होती है। यहां पर आपको कुछ उपाय बताने जा रहा हूं जो पुष्य नक्षत्र में अगर किए जाएं तो काफी ज्यादा आपके लिए शुभ और यह कहा जाए कि काफी ज्यादा फायदेमंद सिद्ध होते हैं। ऋग्वेद में पुष्य नक्षत्र को मंगलकर्ता भी कहा जाता है। तो जानते हैं इस नक्षत्र में कौन सा विशेष कार्य किया जाता है। पुष्य नक्षत्र के दिन सुबह सूर्योदय से पूर्व उठकर के पानी में गंगाजल डालकर के स्नान करने से निवृत्त हो जाना चाहिए है। उदित होते सूर्य को अर्घ देना चाहिए। ओम घृणी सूर्याय नमः, इस मंत्र की एक माला जाप अवश्य करनी चाहिए। आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ करना है और इससे आयु और आरोग्य की प्राप्ति होती है। सरकारी नौकरी की चाह रखने वाले या सरकारी नौकरी में प्रमोशन चाहने वालों के लिए यह उपाय सबसे ज्यादा फायदेमंद सिद्ध हो सकता है। जिन लोगों की कुंडली में सूर्यदेव बुरे प्रभाव दे रहे हैं, उन्हें इस दिन सूर्य को जल में गुड़ या फिर शक्कर, थोड़ा सा कुमकुम और लाल पुष्प डालकर के अर्घ अवश्य देना चाहिए। इससे सूर्य की पीड़ा कम होगी और उन्नति के रास्ते खुलेंगे। जो लोग सूर्य का रत्न यानी कि माणिक्य धारण करना चाहते हैं, उनके लिए भी यह दिन वर्ष का सर्वश्रेष्ठ दिन माना जा सकता है। और जिन लोगों को शनि की साढ़े साती या ढैया चल रही है, वे लोग हर पुष्य नक्षत्र में कच्ची चांदी अपनी सामर्थ्य अनुसार खरीद लें। जब शनि की साढ़े साती या ढैया समाप्त हो जाए, तब सारी चांदी को इकट्ठा करके विष्णु भगवान की प्रतिमा बना करके पूजा स्थान में स्थापित कर दीजिए और उसका पूजन शुरू कर दीजिए, या फिर भगवान का सिंहासन बनवा करके भगवान को उस पर विराजमान कर दीजिए। ये एक बहुत ही अच्छा उपाय सिद्ध हो सकता है जिनके लिए साढ़े साती या ढैया अभी चल रहा है। अब रवि पुष्य योग में जो चीजें हैं लेने से लक्ष्मी माता को प्रसन्न किया जा सकता है, वो आपको बताने जा रहा हूं।
रवि पुष्य नक्षत्र में सोना चांदी खरीदने से भी ज्यादा शुभ फलदायी जो है वो एकाक्षरी नारियल का पूजन करना होता है, उसकी खरीदारी करना होता है। ऐसा करने से घर में धन और वैभव बना रहता है। और इस नारियल में ऊपर की ओर अगर आप देखेंगे तो आंख जैसा निशान होता है, इसलिए इसे एकाक्षी नारियल कहा जाता है। और एकाक्षी नारियल को माता लक्ष्मी का स्वरूप माना गया है और इसलिए रवि पुष्य योग के दिन इसे घर लाकर के विधि विधान से पूजा करके पूजा घर में रखने से घर में कभी पैसों की कमी नहीं होने वाली। अब रवि पुष्य योग पर किए जाने कुछ विशेष उपाय आपको बता रहा हूं। 7 जुलाई को जो रवि पुष्य योग के दिन महालक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए, धन संबंधित समस्या को खत्म करने के लिए लक्ष्मी नारायण की पूजा करें। पूजा में ओम श्रीम ह्रीम दरिद्र विनाशनीय धन धान्य समृद्धि देही देही नमः, इस मंत्र का कमल गट्टे की माला से 108 बार जाप करें। शुभ योग में इस लक्ष्मी मंत्र का जाप करने से धन प्राप्ति का योग बन सकता है। दूसरा उपाय, रवि पुष्य योग के दिन घर के बाहर स्वस्तिका का चिन्ह बनाना है और दक्षिणावर्ती शंख की पूजा करनी है। इस शंख का भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी का आशीर्वाद प्राप्त है और ऐसा करने से जल्द ही अटके धन की भी प्राप्ति हो सकती है। तीसरा उपाय, जहां पर आप काम करते हैं, चाहे आपका ऑफिस है, शोरूम है, दुकान है, वहां पर पारद लक्ष्मी की मूर्ति स्थापित करने से धन और ऐश्वर्य की प्राप्ति होती है। ऐसा करने से कारोबार में तेजी आती है और आर्थिक संकट दूर होते हैं। नौकरी प्राप्त करने के लिए या फिर नौकरी में तरक्की के लिए रवि पुष्य योग में पारद लक्ष्मी की पूजा करना सबसे ज्यादा शुभ बताया जाता है। चौथा उपाय, पारद लक्ष्मी के साथ ही साथ एकाक्षी नारियल की भी पूजा अगर कर ली जाए, यानी कि एकाक्षी नारियल को माता लक्ष्मी का स्वरूप जो माना गया है, तो विधि पूर्वक पूजा करने के बाद में धन के स्थान पर रखने से घर या फिर व्यापार में कभी भी पैसों की कमी नहीं रहती और धन धान्य की वृद्धि लगातार होती रहती है। पांचवा उपाय, रवि पुष्य योग के दिन आप माता लक्ष्मी के चमत्कारिक कनक धारा स्तोत्र और लक्ष्मी स्तोत्र का पाठ कर सकते हैं। कनक धारा स्तोत्र के रचयिता शंकराचार्य हैं। उन्होंने स्तोत्र का पाठ करने से धन की वर्षा करवा दी थी। नियमित इस दिन पर, या यह कहा जाए कि इसका पाठ अगर आज के दिन शुरू कर लिया जाए तो वैभव और ऐश्वर्य की प्राप्ति हो सकती है और शत्रुओं से भी मुक्ति मिल सकती है। पुष्य नक्षत्र जिस वार को आता है उस वार को जोड़ करके पुष्य नक्षत्र योग बनता है। सबसे ज्यादा शुभ जो हम मानते हैं वो है गुरुवार, शनिवार और रविवार। अब इनमें जब भी पुष्य नक्षत्र हो तो गुरु पुष्य नक्षत्र कहलाता है, शनि पुष्य नक्षत्र कहलाता है या तो फिर रवि पुष्य नक्षत्र कहलाता है। और सभी वारों को पुष्य नक्षत्र का फल अलग-अलग होता है। तो ऐसे में रवि पुष्य योग को सबसे ज्यादा शुभ बताया जाता है।
अब ऐसे समय में एक और बात का ध्यान रखना बहुत ज्यादा जरूरी है। काम तो अनेक हो सकते हैं, पर कई ऐसे काम भी हैं जिनको करने से नुकसान जो है वो पूरे वर्ष उठाना पड़ सकता है। यह कहा जाए कि भारी नुकसान हो सकता है तो गलत नहीं होगा। ज्योतिष के अनुसार पुष्य नक्षत्र शुभ तो बहुत होगा, लेकिन कुछ स्थिति में इस दिन कुछ कार्य वर्जित बन जाते हैं। विद्वानों का मानना है कि इस दिन विवाह नहीं करना चाहिए, क्योंकि पुष्य नक्षत्र को ब्रह्मा जी का श्राप मिला हुआ है, इसलिए इस नक्षत्र में विवाह वर्जित माना गया है। बुधवार और शुक्रवार के दिन पड़ने वाले पुष्य नक्षत्र उत्पातकारी भी माने जाते हैं, तो इस दिन कोई भी शुभ या मंगल कार्य नहीं करना चाहिए है। फिर पुष्य नक्षत्र में स्वर्ण खरीदना शुभ है, लेकिन मुहूर्त चिंतामणि नक्षत्र प्रकरण ग्रंथ के श्लोक 10 के अनुसार पुष्य, पुनर्वसु और रोहिणी इन तीन नक्षत्रों में सुहागिन स्त्री को नए वस्त्र, नए गहने पहने से बचना चाहिए है, ऐसा भी लिखा गया है। तो इन बातों का ध्यान रखते हुए पुष्य नक्षत्र की खरीदारी कीजिएगा, अपने इस दिन को और ज्यादा शुभ बनाइएगा। क्या उपाय किए जा सकते हैं, कैसे इस दिन की शुभता का आप सही तरीके से फायदा उठा सकते हैं, ये सभी जानकारी मैंने आज के दिन आपको दी है। आशा करता हूं आपको ये एपिसोड अवश्य पसंद आया होगा, और पसंद आया है तो कृपया कर इस एपिसोड को अपने दोस्तों के साथ में, अपने परिवारजन के साथ में जरूर शेयर कीजिएगा। हमेशा की तरह प्रार्थना यही करूंगा और करता ही रहूंगा कि आपका और हमारा परिवार सदैव सुखी रहे, संपन्न रहे और सुरक्षित रहे। घर में बड़े बुजुर्गों का साथ और आशीर्वाद हमेशा हमारे साथ में बना रहे। जय श्री राम एवं जय हिंद।